सब्सक्राइब किजिए AKtechnical चैनल को और वल बैल एकेन को दवाईए लेटस्事 टेकैनल वीडियोस और सबसे पहले देखने के लिए मुझ्कार दोस्तों मेरा नाम है अनिल और स्वागत है का मेरे चैनल AK Technical में है दोस्तो आज आपके लिए एक और नए वीडियो लेके आया हूँ और इस वीडियो में हम बात करेंगे WhatsApp के कुछ नई secret tricks के बारे में तो चलिए दोस्तो जानते हैं क्या है वो secret tricks इससे पहले दोस्तो अभी तक आपने अमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हर एक नई वीडियो की नोटिक्वेशन आप तक पहुंशती रहे तो चलिए दोस्तो बात करते हैं उन secret tricks की बारे में चुकी होती है जिससे होता है कि दोस्तो आपका data खत्म होता है जो और आपकी जो phone की storage है वो भी cover होती है अगर दोस्तो आप इस sheet को बंद करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि जब भी मैं download करना चाहूं अगर तभी download हो तो इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तो सबसे पहले आपको अपने WhatsApp की setting में जाना होगा settings में जाने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पे data and storage uses में क्लिक करना होगा यहाँ पे click करने के बाद आप जाएंगे when using mobile data तो दोस्तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ फोटो पे mark किया हुआ है जैसे भी मेरे को कोई मेरा फ्रेंट फोटो सेंड करता है तो वह automatically मेरे WhatsApp पे download हो जाती है अगर दोस्तो आप मैं चाहूं कि हाँ जब मैं download करना चाहूं तभी download करूँ तो दोस्तो मैं इसको unmark कर दूँगा तो अगर दोस्तो आप इसको unmark कर देते हैं तो वह आपके WhatsApp में automatically download नहीं होगी आप जब चाहें तब उसको download कर सकते हैं और यह थी दोस्तो फैली ट्रिक अगर दोस्तो बात करें अब दूसरी ट्रिक की तो दोस्तो इसमें जो आपका WhatsApp बात करें दोस्तो तो इसमें जो आपका send का option है वो आपको आपके keypad में भी आ सकता है जिसे आप जल्दी से type करके जल पहले से mark किया हुआ है अगर यहां पर आप इसको mark कर देंगे तो आपका send का option है वो आपके keypad में ही आ जाएगा जैसे आप मतलब जल्दी से type करके जल्दी से send कर सकते हैं तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ जैसे मैंने यह mark कर दिया है तो mark करने के बाद जैसे भी किसी को send करता हूँ जैसे मैं यहां से कुछ भी send कर दिया तो अब देख सकते हैं कि send का option ने आ पर आ गया है मेरे keypad पे तो दोस्तों यहां पर आप send कर सकते हैं इसको अगर दोस्तों बात करें अब हम दीसरी ठीकी तो दोस्तों आप किसी भी individual person के लिए अलग से notification custom notification रख सकते हैं दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा यहां पर जाएंगे आप यहां पर क्लिक कर देंगे किसी भी chat के उपर तो आपको यहां पर क्लिक करने के दोस्तों आप जैसे यहां पर मार्क करेंगे इसको तो आपको यहां पर यह option खुल जाएंगे जैसे कि आप उसके लिए vibration रखना चाते हैं कुछ से भी अलग से ringtone रखना चाते हैं तो आप यहां से दोस्तों रख सकते हैं अगर दोस्तों बात करें अब चौथी और लास्ट तो दोस्तों जब भी आप अपने फ्रेंड को कोई photo send करते हैं तो दोस्तों वो उसके पास अच्छी quality में नहीं पहुंचती है आपने देखा होगा कि photo जब भी देखते हैं तो फोटो मतलब थोड़ी खराब सी quality की होती है जो photo आपने send की होती है जितना मतलब अच्छा photo में देखते हो तो नहीं अच्छी photo में पहुंची नहीं होती है तो दोस्तों आज मैं ऐसी trick बताऊंगा कि आप HD quality में जो photo है वो HD quality में आपके friend के पास पहुंचेगी तो दोस्तों इसके लिए आपको जो करना है वो यह है कि आप attachment में जाएंगे और जो photo है जो दोस्तों गैलरी से नहीं send करनी है आपने documents में जाना है documents में जाने के बाद जो है आप वो photo send करेंगे जैसे कि मैं यह send कर रहा हूं send करने के बास पहुंचेगी मतलब HD quality में WhatsApp की secret trips दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please like और share करना न भूले तो please comment करके हमको बताएं और दोस्तों वीडियो देखने के लिए